Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं आशीष और आप देख रहे हैं power of trading stock. तो दोस्तों चलिए हम लोग देखते हैं जो कल किस तरह से मार्केट रिएक्ट करेगा, बैंक निफ्टी और निफ्टी का क्या स्टेटस रहेगा, कैसे रहेगा और हम लोगों का क्या प्लान रहेगा। एक चीज़ और मैं रिक्वेस्ट करूंगा दोस्तों, आप लोग जो है वीडियो को लास्ट तक देखें, जिससे मैं जो छोटी-छोटी बातें डिस्कस कर रहा हूं ये चीज़ आप लोगों को और ज़्यादा क्लियर होगी और जिससे आप लोगों को ट्रेड लेने में और ज़्यादा आसानी होगी। और धीरे-धीरे जो मैंने सीखा है, जो मेरी लर्निंग्स है, उससे आप लोगों को भी मदद मिलेगी, तो आप लोगों का लर्निंग कर्व भी छोटा हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों आप लोग देखते हैं जो कल कैसा रहता है। सबसे पहले आपके सामने जो है बैंक निफ्टी का चार्ट खुला हुआ है। अगर बैंक निफ्टी में आप देखेंगे तो बैंक निफ्टी ने एक काफ़ी टाइम के बाद अपने ट्रेंड लाइन को ब्रेक किया है, बट ये अभी भी मूविंग एवरेज के सपोर्ट पे है। और जब आप देखेंगे तो ये लास्ट के सेशन में जो है एक रेंज को तोड़ के ऊपर क्लोज हुआ है। तो कल हम लोग इसको देखेंगे थर्टी फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड एक डिसाइडिंग लेवल रहेगा इसके लिए, ये एक साइकोलॉजिकल लेवल भी रहेगा और एक राउंड नंबर के आसपास का है तो ये एक इम्पोर्टेंट लेवल रहेगा। अगर इस लेवल के आसपास हम लोगों को एंट्री मौका मिलता है तो हम लोग फिर इसको ट्रेड करने के लिए देख सकते हैं। एक चीज़ और बताऊंगा दोस्तों, जो बैंक निफ्टी ने अपने ट्रेंड लाइन को तोड़ दिया है, लेकिन जब आप निफ्टी का चार्ट देखेंगे, निफ्टी अभी भी अपने ट्रेंड लाइन को नहीं तोड़ा है और ट्रेंड लाइन के ऊपर ही ट्रेड कर रहा है। तो इसलिए कल अगर हम लोग ट्रेड करेंगे, अगर बैंक निफ्टी ऊपर मिलेगा तो ही ठीक है, नहीं तो ये कॉन्ट्राडिक्शन एक हो जाएगा, जो निफ्टी ऊपर है बैंक निफ्टी नीचे है, तो फिर थोड़ा सा इरेटिक मूवमेंट भी मार्केट में रह सकता है। तो इस वजह से हम लोग कल एक थोड़ा कॉशियसली ट्रेड करेंगे और जैसा अगर एंट्री मिलता है तो हम लोग जो है टेलीग्राम ग्रुप में अपडेट कर देंगे। तो अब निफ्टी अभी भी ट्रेंड लाइन के ऊपर है। अगर निफ्टी मूविंग एवरेज के आसपास मुझे मिलता है तो भी मैं ट्रेड करने के लिए देखूंगा। अभी ये थोड़ा डिस्टेंस पे है तो मैं वेट करूंगा, जिससे कि अगर या तो मूविंग एवरेज निफ्टी के पास प्राइस के पास चला जाए या फिर प्राइस जो है मूविंग एवरेज के पास आ जाए, तो फिर हम लोग उस कंडीशन में ट्रेड करने के लिए देखेंगे। एक और चीज़ आप देख सकते हैं, जो निफ्टी बिल्कुल एक रेंज में है। अगर आप देखेंगे तो 15,600 और ये 15,720 के रेंज में है, तो ये रेंज भी इसके लिए एक डिसाइडिंग फैक्टर है। अगर रेंज के ऊपर निकलता है तो ही हम लोग इसको ट्रेड करने के लिए देखेंगे। अब चलिए स्टॉक्स की बात करते हैं। सबसे पहला स्टॉक है टाइटन। टाइटन कल हम लोग एक इंट्राडे के लिए देखेंगे। पाँच मिनट के चार्ट पे काफ़ी एक अच्छा पैटर्न भी बना रहा है। अगर आप देखेंगे तो ये एक कुछ फ्लैग एंड पोल टाइप का पैटर्न बना रहा है और नीचे के लेवल से काफ़ी अच्छा मूवमेंट हुआ है इसमें।
और उसके बाद एक कंसोलिडेशन हुआ है ला, लास्ट के सेशन सेशन में। तो हम लोग कल इसको ट्रेड करने के लिए देख सकते हैं। अगर टाइटन को आप 30 मिनट चार्ट में देखेंगे तो ये एक ऊपर के लेवल से रिट्रेसमेंट होके और फिर लास्ट का कैंडल काफ़ी बुलिश बनाया था। तो कल इसको हम लोग इंट्राडे के लिए ट्रेड करने के लिए देखेंगे, जो भी लेवल्स होगा अपडेट कर देंगे टेलीग्राम ग्रुप में, तो आप लोग टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। दूसरा एक स्टॉक है बजाज फाइनेंस, इसको भी कल हम लोग ट्रेड करने के लिए देखेंगे। अगर ये आ, अगर मैं आपको ड्राइंग करके दिखाऊं तो अगर ये मूविंग एवरेज के पास से आके अगर सपोर्ट लेके ऊपर निकलता है तो फिर ये एक अच्छा कैंडिडेट होगा, क्योंकि अगर आप इसको देखेंगे तो ये कंटिन्यूअस जो है पाँच मिनट के चार्ट पे एक ट्रेंड लाइन की तरह मूविंग एवरेज का सपोर्ट लेके ऊपर चल रहा है। तो इसको हल्का नीचे आने दीजिए, फिर अगर एंट्री मिलेगा तो आप लोगों को अपडेट कर देंगे। अब चलिए देखते हैं पोजिशनल एक दो दिन के लिए किसको हम लोग देख सकते हैं। डीएलएफ, डीएलएफ एक अच्छे मोमेंटम में काफ़ी अच्छा ये मोमेंटम ऑलरेडी दे चुका है और अभी भी इसमें मुझे अपसाइड पोटेंशियल दिख रहा है। तो कल अगर ये मूविंग एवरेज के पास से सपोर्ट लेके अगर ये टर्न करता है, कुछ इस टाइप से अगर रहता है, तो हम लोग इसको ट्रेड करने के लिए देखेंगे। आप लोग भी इसी लेवल पे ट्रेड करने के लिए देखना, यहाँ पे आपका रिस्क भी हल्का कम रहेगा और रिवार्ड भी अच्छा खासा मिल सकता है। दूसरा एक स्टॉक है यूपीएल। यूपीएल भी काफ़ी अच्छे अप ट्रेंड में है, कंटिन्यूस ये 15 मिनट चार्ट पे जो है आप देखेंगे मूविंग एवरेज के सपोर्ट से ऊपर जा रहा है और ये फिर एक बार मूविंग एवरेज के सपोर्ट के पास है। तो इस ये भी अगर कल मूविंग एवरेज के पास मिलेगा तो हम लोग इसको भी ट्रेड करने के लिए कुछ इसी वे में देखेंगे। इसके बाद एक और स्टॉक है विप्रो। विप्रो भी काफ़ी अच्छा मोमेंटम दे चुका है और ये कंटिन्यूस 15 मिनट चार्ट पे आप देखेंगे मूविंग एवरेज सपोर्ट से ऊपर जा रहा है और ये लास्ट के ट्रेडिंग सेशन में एक साइडवेज मूवमेंट में रहा। तो अब अगर एक और इसमें देखेंगे, इसके इस लेवल से ये रिजेक्ट हो रहा है, बट ये अगर आप देखेंगे तो ऑलमोस्ट ये one time, two time, three time और फोर टाइम रिजेक्ट हो चुका है। अब अगर कल कुछ इस टाइप से विप्रो मूवमेंट करता है मूविंग एवरेज के सपोर्ट से, अगर ये 542 के ऊपर निकलता है तो फिर इसमें एक इसमें एक अच्छा मोमेंटम देखने को मिलता है और हो सकता है ये 545 के लेवल को ब्रेक करके ऊपर निकल जाए। अब लास्ट एक स्टॉक है एसबीआई। एसबीआई भी काफ़ी अच्छा मोमेंटम दे रहा है, कंटिन्यूस मोमेंटम में है और ये अभी भी मूविंग एवरेज के जोन में है। तो कल अगर ये मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोज होता है तो हम लोग इसको भी ट्रेड करने के लिए देख सकते हैं। आशा करते हैं आप लोगों को एनालिसिस अच्छा लगा हो। अगर एनालिसिस अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन दबा ले, जिससे हम लोगों का डेली एनालिसिस अपडेट हो, आपको नोटिफिकेशन अपडेट होता रहेगा। धन्यवाद दोस्तों।